इंटिनेट पर च्छा गई सत्पार महराज के बहु और पोते की फोटो हेलो दोस्तों अपने लॉग इन किया है फिल्म वीट एक्ट्रिस मोहिना कुमारी इन दिनों इंडस्ट्री से दूर है और अपनी मैरीड लाइफ और मदर्वुड लाइफ को काफी इंजॉय तर रही है एंट्योटेन्मेंट से दूर होने के बाद भी मोहिना कुमारी सोशल मीडिया पर काफी एक्टिव रहती है और फैंस के साथ अपनी फोटो और वीडियो शेयर करती है इसी साल अप्रेल में प्यारे से बेटे आयांश रावत की मा बनी मोहिना अक्सर अपने लाडले के साथ खूबसूरत फोटो शेयर करती रहती है अभी कुस दिनों पहले ही मोहिना कुमारी ने अपने बेटे आयांश की पहली बार फोटो दिखाई थी जिसमें उनका चेहरा क्लियर देखा जा सकता था अब एक बार फिर से मोहिना ने अपने बेटे आयांश के साथ फोटो शेयर क और यान्ष रेट कुर्ट और वायट पजामें में काफी क्यूट लग रहे हैं दूसरी फोटो में मोहिना खिल खिला कर अधर हस रही है और बेटे को प्यार से देख रहे हैं और पर कॉमेंट भी कर रहे हैं कि नजर न लगे अब वहीं आपको ये बता दें कि मोहिना कुमारी ने साल 2019 में उत्राखन के कैबिनेक मंत्री वा ध्यात्मि गुरू सत्पार महाराज के चोटे बेटे सुयश रावत के साथ शादी कर ली थी शादी के दो साल बाद मोहिना और सुयश को अप्रेल 2022 में एक बेटे का अर्शिवाद मिला था काफि समय तक अपने बेटे का चेहरा चुपाने के बाद 23 सितमबर 2022 को मोहिना ने अपने इंस्टाग्राम अकाउंट से एक फामिली फोटो शेयर की थी जिसमें उन्होंने पहली बार अयांश का चेहरा सबके सामने दिखाया था जिसे फान्स का काफी प्यार भी मिला था मोहिना ने फामली फोटो के साथ एक अपनी छोटी से फामली की भी फोटो शेयर की थी जिसमें मोहिना के हस्बेंट और छोटे से क्यूट बेटे देखे जा सकते हैं वहीं उसके बाद 25 सितमबर 2022 को मोहिना कुमारी ने अपने इंस्टा हैंडल से बेटे आयांश की एक फोटो शेयर की थी जो की जर्मास्टमी की फेस्टिवल की थी इसमें उनके लाडले कृष्ण के भेश में नजर आ रहे थे और काना की ड्रेस पहन कर आयांश काफी क्यूट लग रहे थे वहीं एक्ट्रिस भी मा यशोदा की ड्रेस में नजर आई थी इसे शेयर करते हुए उन्होंने कैप्शन में लिखा था कि मेरा का था भाई जब पहली बार मोहिना ने अपने बेटे की क्यूट सी फोटो दिखाई थी फैंस को उनका जम कर प्यार भी मिला था फिर से जहां मोहिना कुमारी ने अपने बेटे के साथ क्यूट फोटो वाईरल की है जिसमें उनके बेटे ने मरून कलर का कुरता पहना हुआ है जिसमें उनके बेटे खर खिला कर हस रहे हैं यह फोटो आपको कैसी लगी हमें कॉमेंट सेक्षन में ज़रूर बताएगा फि झाल, झाल, झाल